हेलो दोस्त वेलकम टो श्टरीकोच 91 योट्यूब चैनल और आप सभी का स्वागत हैं दोस्तो आज किस वीडियो में मैं बात कर देंवाला हूँ बीटेक के लिए और डिप्लोमा के लिए जौब से रिलेटर तो दोस्त वीडियो के साथ पुराइन तक बने रहेगा वीडियो मैं पूरा फिल मैं आपको बताने वाला हूँ कि कहां से जो है आप लोगों के पास में ये जौब की ऑपरचुनिटी आई हुए दोस्तो कितनी आपको सैलरी मिलेगी इस क्रैटरिया क्या है इलिजबिल्टी क्या है किस ब्रांच के लिए ठीक है पुरी बात मैं आपको बता के लिए जो बीटे के स्टुडेंट्स हैं या फिर दोस्तो सुपरवाइजर यानि कि डिप्लोमा के लिए जो है ये नोकरिया आई है जोस्तो इसमें 71,000 तक आपको सैलरी मिल सकते है देखते रहे ये बीडियो के साथ पुराइन तर दोस्तो चलिए देखते हैं इसके बारे में फूल डिटेल्स भारत हैवी इलेक्रिकल लिम्टेड यानि की बेल में इंजिनियर और सुपरवाइजर की भरतिन निकली है सिविल इंजिनिंग में डिगरी और डिप्लोमा करने वाले युवा इंजिनियर और सुपरवाइजर पत के लिए आवेदन कर सकते हैं दोस्तो ये सिविल ब्रांच के स्टुडेंट्स ही कर सकते हैं इसमें चाहे वो बीटिक किये हूँ या फिर दोस्तो डिप्लोमा किये हूँ बीटिक किये हूँ तो इंजिनिंग पत के लिए और डिप्लोमा किये हूँ तो वो सुपरवाइजर पत के लिए इसमें अप्लाई कर सकते ह इसके लिए निर्धारीत प्रारूप में आवेदन 24 सितंबर तक किये जा सकते हैं दूस्तो 24 सितंबर है लास्ट डेट आपको अपलाई करने के लिए भेल दोरा इंजिनिर और सुपर्वाइजर भरती का बिग्यापन 4 से 10 सितंबर 2021 के रोजगार समाचार में प्रकासित किया गया है नौटिफिकेशन के अनुसार इंजिनिरिंग और सुपर्वाइजर के कुल 22 वेकेंसी है तो दूस्तो इंजिनिरिंग पत के लिए सुपर्वाइजर दोनों मिलाकर के टोटल 22 वेकेंसी है जिसमें सो दूस्तो 7 वेकेंसी जो है यानि कि 7 सीट जो है वो है इंजिनिरिंग पत के लिए वो 15 सीट जो है वो है सुपर्वाइजर पत के लिए ठीक है तो दोस्तो आप देखते हैं भेल भरती 2021 किसकी नोटिफिकेशन के अनुसार आनलाइन आवेदन 24 सितंबर तक ही किये जा सकते हैं जैसा कि हमने आपको बता है कि 24 सितंबर को आपको अपलाई करने का इसमें लास्ट डेट है जबकि आवेदन फॉर्म की हार्ड कॉपी वेल PSIR कोलकाता को भेजने की अन्तिम्तिती 1 अक्टोबर 2021 किस है दोस्तो आप लोग को आनलाइन अपलाई करके आप लोग की हार्ड कॉपी जो है वो भेल PSIR कोलकाता को भेजना है जिसकी last date 1 October है और अगर आप दोस्तों दूरदराज के या फिर दूरदराज के अब भ्यारती जो है वो hard copy के लिए उन लोग को 8 October तक भेज सकते यानि कि 8 October तक पहुंच जाए उसके बाद में दोस्तों अब बात करते हैं vacancy के बार में details तो दोस्तों इंजिनियर के पत के bachelor degree या फिर पांच साल का integrated master degree course bachelor degree या integrated degree course ने उनतम 60% अंकों के साथ पास होना चाहिए यानि कि दोस्तों बीटे को आपका civil engineering में या फिर दोस्तों पांच साल का integrated master degree course हो उसमें दोस्तों minimum आप लोग की 60% marks हो तब आप लोग इंजिनियर के पत के लिए apply कर सकते हैं और supervisor के पत क course ने उनतम 60 अंकों के साथ पास होना चाहिए यानि कि दोस्तों civil engineering से अगर आप diploma किये हो minimum आपका 60% है तो दोस्तों यानि कि 60% से आप लोग उपर जो है percentage है तो आप लोग apply कर सकते हैं supervisor पत के लिए अब दोस्तों बात करती ही इसकी is limit की यानि आयो सीमा की दोस्तों इंजिन से कम होनी चाहिए दोस्तों अगर बात करें इसकी salary की तो salary कितनी मिलेगी इंजिनियर के पत के लिए 71,040 रुपे मिलेगी जबकि supervisor के लिए 49,670 रुपे पर बंत मिलेगी ठीक है तो दोस्तों ये थी salary और ये थी आप लोगों की job से related महत्पूर्ट जानकारी आज अगरता ह लिंक से डाउन्डोड करके notification को पढ़ सकते हैं नहीं तो दोस्त आपको apply करने का link भी description में मिल जाएगा आप लोग वहाँ से जा करके apply कर सकते हैं अगर लाइक और चैनल पर ने हैं अभी तक subscribe नहीं किया हैं तो subscribe कर लिए लेटेस्ट अपडेट बेटी उपे से related और दोस्त जौब अलर्ट को पाने के लिए तो मिलते हैं फिर हम आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए पाएं